बंधुगन एजो वंतर जात्या वेबिनार कार्चे प्रम जाहरो शिर्षकर हीची परिवेशक अता उद्वेग शाहिता एबं जुबसमाच एहाकु उद्घाटान परिवे ही उद्षबकु ओडिशारा महामहीमा राज्यपळ मान्नोनियो प्रफेसर स्री पनेसिलार ची एही कार्चे क्रमरे बक्तव्य प्रदान करीवे जाम्या मिलिया इन्वर्सिटी रो बिसिस्टर राजनिती विज्ज्यान विभागर प्रफेसर बुलबुलधर जैम्स आउ ता परे-परे बक्तव्य परिवेशन करीवे ओडिशारो बिसिस्टर बाग्मी पुरुश तथा गांधिवादी चिन्तको शिक्छावीद प्रफेसर दास्बेनुर् एही जो कार्चेक्रम जो हबो सईक्योग दिवेशन यहाकुब परिचालानों करीवे आमो फकिर्मन फाउडेस्टन उडिशा शाखारो महानी विदिशिका डक्टर हिर्मलमी मिस्ट्र सेसरे धन्यबाद अर्पनों करीवे डक्टर संगमित्रा बन्चों बर्तमान महामयम राज्यपळ तांकर उद्घाटनी वासन प्रदान करीवे तांकर परे परे एही उद्घाटनी उच्छोबरे सभापती अभेवासन प्रदान करीवे अंतर चाति अस्तरोरे नारी अर्थनीती खेत्रोरे जने विशेश्रक्यों फावरे परीचिती अर्चल करी थीवार तथा लिंग कत अध्यान नारी बादी चिंतन उपरे पिफिनन गभेशना मलका कार्चा करू थीवार फोकिर्वान कर अलनातरू डक्टर्वान क्यातास समस्तों कु मुन पुनिधरे साथ बाद चौनुछी एई जो कार्जेक्रम एथिरे टेक्निकाल स्वहेता प्रदान कर चंती दिल्लीरू पिरिंस आउ शांतिन के तंडू बिफदकुमार बारिक बर्तमान मुँ मरो प्रारूम्भिक बप्तपय एठी बिराम देऊ छी आपनामान कु मु पकिन्मन पाउन्डेसन वाद दिल्ली तथा उरीसा शाकातरूकु पुनिधरे स्वागत करूची सुबेच्चा जनुची आपनामाने इग कार्जेक्रमकु साफल्ले मनत करांतु धन्यवाद। आसंतु एबे आमें देखिवाएबुण सुनिवाद। मन्यवरो राज्यपाणको द्वारा प्रदत्त अधिवाशन। धन्यवाद। फकीर महन फाउंडेशन न्यू दिल्ली के दोरा आयोजित। इस समय जो विश्व में करोना ने कोहराम मचाया हुआ है। उसके समंध में देश के और विदेश के यानि पूरे विश्व के नविवकों की लिए क्या संदेश होना चाहिए क्या होना चाहिए क्या करना चाहिए ताकि इसके उपर विजय प्राप्त कर सकें सहजता से, सरलता से, सुगमता से उसके लिए आपके यहां पधारने पर और मेरी बाप को कहने के लिए मुझे जो अफसर प्रदान किया है उसके लिए मैं फकीन मोहन फाउंडेशन युदिली का आभार व्यक्त करता हूँ, अभी वादन करता हूँ जहां जहां भी हम गए हैं और बच्पन से अत्तक विद्याले में गए, महा विद्याले में गए, विश्विद्याले में गए दिक्षांत समारो सुने हमने सब जगा ये कही जाना है कि चाहे विश्व हो, चाहे भारत हो, नौजवानों को, चाहे वो शिशू है, बाल है, यह कही संदेश दिया जाता है, कि आपको असत्य से सत्य की तरफ चलना है, आपको विमुक्त होना है, आइज से, माइज से, यू से, यूर से, दिस और दैट से, आपको वो सिख्षा चाहिए, जो आपको विमुक्त करती है, जो आपको कौच करती है, ट्रांसेडेंस में, जो जैसे आपको तत्मसी, इरामिन जैसे साइंटिस्ट कहता है, जो आपको अपने में स्थित करती है, जो आपको प्रकाश की तरफ ले जाती है, अंधकार से, इसलिए स्वभाविक रूप से विद्यार्थी के लिए चाहे वे किसी भी उमर का क्यों न हो उसके लिए एक ही बात है कि वे प्रकाश है, वे सत्य है, वे प्रेम है, वे अम्रित है, वे करुणा है वे सेंसेटिव है, संसीर है, वे स्माइल से भरा हुआ है, वे साइलेंट भी है और स्टिल भी है वे सत्य प्रेम करुणा का एक समुच है, इसी को दुनिया के सब लिट्रेरी परसंज जिनोंने जितना भी लिट्रेचर लिखा है और पर्टिकलरली योग वशिष्ठ जिसमें वशिष्ठ और श्री राम जिनको भगवान मानते हैं, संबाद हैं भगवान कृष्ण ने गीता में भी इसे ही कहा मुक्त संगो अनमवादी धरती उत्साह समनविता फाल्स प्राइड से, अपनी आईज से, अपने अहम से मुक्त होना उत्साहा उमंगरुलास जिसको जील कहते हैं, उससे भरकर आगे बढ़ना यह यूथ का एक परिचय है, कि यूथ किसको कहते हैं no comparison, no competition, no complaint, कोई शिकायत नहीं, कोई तुलना नहीं, कोई संघरश नहीं तो क्या सर्टीचिल, courage, calmness, corporation, cooperation, समनवे, सहयोग, एकात्म, यज्ज यह यूथ का परिचय है, हमको सबको ध्यान में आता है, जब हम greatest among of India, जिसके नाम पर युवाद दिवस मनाया जाता है, उनके शब्दों को हमें ध्यान में है deafening a place for five minutes in the Chicago, ऐसा ताली बजाकर स्वागत थंपिंग, जो thundering voice उनने दिया था केवल sisters and brothers of America, ये केवल simple बात नहीं थी, आतियंतिक प्रेम का प्रवाः था, अंतहे करन के प्रेम प्रवाः को उन्होंने विश्व में प्रचारित किया था, पहली बार विश्व को ऐसे लगा था, के यूथ का मतलब क्या है, नौजवान का मतलब क्या है, पहली बार दुनिया ने जाना, कि हकीकत एक है हर शैकी, नूरी हो या आसमानी, लहू खुर्शीद का टपके, अगर जर्रे का भी दिल चीरें, पूरे का पूरा लिट्रेचर इस प्रकार का, यूथ का परिचे दिया गया, जवान होता क्या है, जहां तक करोणा का समंध है, विश्व मानता होगर हमको भी ध्यान में है, किसी ड्रेगन ने या किसी डाइनासोर ने कभी किसी धर्ती को गुलाम बनाने की परवर्ती अगर की भी है, तो वही धर्ती से लुप्त हो गए है, जहां तक डिजीजिस का समंध है, बिमारियों का समंध है, यूथ इस बात को समझता है, जानता है, कि शार्क कितना भी बड क्यों ना हो? वो किसी समुद्र को पूरे का पूरा तो नहीं पी सकता, कभी मानवता को कोई खतम तो नहीं कर सकता, इसलिए यूथ का परिचे साधान तोर पर हो गया, सब को प्यार करना है, सब को स्वीकार करना है, कोई bandages नहीं है, कोई limitations नहीं है, कोई shackles नहीं है eyes or minds के, नहीं है, borders नहीं है, banners नहीं है, he is good for the sake of goodness, he blooms for the sake of blooming, खिलना उसकी nature है, उसको अच्छा काम करना उसके सभाव में है, इसलिए स्वाभाविक रूप से, यूथ का परिचे, अगर हम पूरे महरशी विवेकानन्द के literature को पढ़ें, महरशी आरविंदू के literature को पढ़ें, तो श्री माने भी कहा, कि यूथ is a gift from the divine, to unite with the divine, कितना भी tramoils क्यों ना हो, कितने भी उफान, तुफान क्यों ना आते रहें, कितना भी अंधेरा क्यों ना हो, प्रकाश की किरन, seed of spirituality, seed of divine is always present there, रात कितनी भी गहरी और अंधेरी क्यों ना हो, लेकिन प्रकाश की कल्पना कोई नहीं कर सकता, सूर्य अगर आसमान पर ना भी चमके, तब भी तो प्रकाश रहता है, इसलिए विवेक अनंद ने भी कहा, arise, तो क्या, उतिष्ठ क्या मतलब, arise of soul, conquer time and space, conquer time and death, उन्होंने का, awake, awakening of the consciousness, क्या मतलब, यूथ को उन्होंने कहा, covering in the sky, they are to be brought down to the earth, उनको धर्ती पर उतारना है, इसलिए तुमको जागरित होना है, और इसलिए उन्होंने तीसरी बात भी कि, stop not, till the goal is achieved, उसका मतलब क्या है, इसका मतलब सीधा सीधा है, कि संकल्प से सिध्धी की तरफ चलना है, चरवाईती चरवाईती का तुमारा सिध् जिसको आज कल हम कहते हैं, कल भी देश के माननी है, प्रधान मंतरी जी ने भी कहा, कि क्या मतलब है इसका, इसका मतलब है कि एक दाएं हाथ में आपके duty है, आपका करतव्य है, तो बाएं हाथ में आपके सफलता है, इसी को हम कहते हैं कि एक हाथ में चाय का कप लेकर चलिए एक हाग में पुश्प लेकर चलिए जैसे हम यूथ की बात करते हैं ऐसे ही राष्ट भी अपने आप में उसकी भी चिती होती है वह भी एक जवान है और इसलिए हमने कहा कि ऐसे सन्राइज टेक्नलोजी से सुगंधित फ्लावर पाट को लेकर वर्ल्ड के अंदर चलिए वह यूथ के लिए आवशक है दुनिया में गास्पल अफ इक्वलिटी गास्पल अफ सालवेशन गास्पल अफ सोशल अपलिफ्ट ये अराइज अवेक का और स्टॉप नट दिप इस बात को देश के माननिये प्रधानमंत्री जी ने भी कहा श्री माने पांडिचरी से कहा महरशी विवेकानंद ने कहा और विवेकानंद ने तो ये हदां तक भी कहा कि यू अर्भी गॉट मैं नहीं हूँ पर मैं वो हूँ जिसको इरामी भी आजकल क्वांटम मेकेनिक्स का वेक्ती भी कहता है और वो भी कहता है के तत्व मसी तत्व मसी तत्व मसी तु ही है तु ही है तु ही है इसलिए यूद को नौजवान को अर्थाक किसी भी बाल को शिशु को या नौजवान को या प्रोड को जिसका उमर के साथ कोई समंद नहीं है उसका तरीका बताया गया और उसका तरीका ये है बड़ा आसान तरीका है और उसका तरीका ये है कि आपके वर्षिप के पूजा के अर्चना के आराधना के वंदना के केंद्र जो बनें इस आहम को लुप्त करकर वयम की स्पिरिट से भावना से बढ़ें वैश्विक व्यथा को अनुभूत करते हुए विश्व के मस्तक पर शान्ती और बंदुत्व का कुंकुम लगाने के लिए तयार हो जाएं इसके लिए साफ साफ कहा गया कि आपके गौड जो हैं वो दो विकर हैं इसके लिए कहा गया आपका रंग ब्लू होगा आपका रंग रेट होगा आपका रंग ग्रीन होगा इन सब को मिक्सप कर दीजिए और इसको वाइट में कनवर्ट कर दीजिए और वाइट है इंटेंस लव आतियंतिक प्रेम अपने अस्तित्व का महबब, इश्क जैसे बहुत गाने चलते हैं वो हर शै जो तुम्हें गम दे मुझे मेरे सनम दे दो अधरों पर मुसकान खिलाना है आँखों से आँसूं आने से पहले खिलाना है उसको हम नौजवान कहते हैं भारत के सामने ये चैलनिज नहीं है भारत का नौजवान हमेशा से इस प्रकार की गती विदियों को करता रहा है और हम जब गुलाम थे तब भी किया और दुनिया ने उसको माना और दुनिया ने उसके लिए हमारी बंदना भी की है इसलिए हम कहते हैं कि पूजा अर्चना करिये कोई दिक्कत नहीं है पूजा अर्चना करने का लेकिन कुल मिलाकर फुल्फिल्मेंट ऑफ हुमन इन्फिनिटी और कैसे करेंगी साथ सर्वेंट अफ गौड बनकर और सर्वेंट अफ गौड बनने का मतलब है इस इंट्रस्टिड सर्विसिज करिये मूख भारत ऐसे भारत ऐसा विश्व भी आज करोना ने पूरे विश्व को जो हमारा तत्व दर्शन था उसको सामने लाकर उपस्थित कर दिया है आज विश्व को बता पड़ गया है कि मेडिटेशन कॉंसेंट्रेशन कंटमपलेशन आज पूरा विश्व जानने लग गया है भारत के नौजवान ने जो भी दुनिया में जाकर बात की जैसे ठारा सो तिरानवे में की अठार विवेकानंद ने की महरशी अरविंदू ने की भगनी नवेदिता ने की श्रीमा ने की आज देश के माननिय प्रधान मंत्री जिस बात को कह रहे हैं कन्फियूसियस ने कभी चाहिना में कहा बुद्ध ने कहा जिस महापुर्शों ने जितना भी लिट्रेचर आई तक है और योग वशिष्ठ जो सबसे पुराना लिट्रेचर है उस सबने एक ही बात कहिए कि rise like the rise like the tidal waves you see and delusing the world with the consciousness and the spirituality द्रड़ संकल्प के सामने perseverance के सामने नियती को भी जुखना पड़ता है नियती भी कुछ नहीं कर सकती है इसलिए it is a challenge before the youth आज नौजवान को एक challenge दिया गया है और ये उसके लिए एक बहुत बड़ी opportunity है कि आज पूरे विश्व के अंदर जिसको आप universality of religion भी के सकते हैं सारे देशों का world के countries का unification भी हो सकता है और उसका आधार केवल अगर होगा तो एक ही आधार होगा और वै है आधार सेवा सेवा के आधार पर ही हम पूरे विश्व को एक कर सकते हैं अपने अपने पुश्पों की सुगंधी से पूरे विश्व को सुगंधित कर सकते हैं उनका एक का बॉंकेट जिसको कह सकते हैं उसका एक गमला तयार कर सकते हैं उसका एक उच्छा तैयार कर सकते हैं और ऐसे पूरे विश्व को हम एक करने के लिए आगे बढ़ सकते हैं और जैसे महर शिवी वेक अनंद ने कहा था कि दृद्र नाराइनो भाव आज देश में वर्ल्ड में जितना भी उपेक्षित वेकती है जैसे अभी माइगरेंट जिसको लेबरर्स कहा गया मैं उसको माइगरेंट आर्टिस्ट कहता हूँ मैं माइगरेंट वर्कर्स कहता हूँ जो आ रहे हैं उनकी सेवा जो लोग कर रहे हैं आईसा सिवा करना, उनका ध्यान देना, और यह जो करोना वारियर जो लगे हुए हैं, सब के सब काम कर रहे हैं, यह सब योगी ही तो हैं, इनके सिवा कुछ नहीं, इसलिए पूरे विश्व के अंदर जो गीता का संदेश है, वह यूद के लिए अपलाई होता है, और वह खिर्शत्ता जो है, वह उसी consciousness की है, चेतना की है, spirituality की है, उसी को उजागर करने के लिए, यह आज का जो करोना है, एक challenge बना है भारत के नोजमानों के लिए, विश्व के नोजमानों के लिए, कि इस धर्ती पर संद्रिय, सभाव, माधूरिय, संद्रिय, माधूरिय, beauty, light और peace, धर्ती पर आने को उत्सुक है, केवल आशकता है तु यह है के तु अवेक, arise, awake and stop not till you are able to get them down on the earth so that this tiny speck of cosmos, this petty pretty planet may be again worth living for millions and billions, billions and billions of the people. इस प्रकार का संदेश मुझे लगता है के इस समय देश के नोजमानों को देने के लिए अच्छा रहेगा, बहुत-बहुत धन्यवाद, बंदे, उतकल, जननी. प्रकार, मकिर्मान फाउंडेशन तरफ हरू, आजी रही दिसेस बेबिदार्वे, जोगो देई थिवा, समस्थ कुझी जनन, एबंग प्रिया, छात्र छात्रिको, मरो, हार्टिक, अभी रंदनन जडाउंछी. आजी आउगुट सुभधिब अबसर, सेटाला रज, कोहिली रज, सेटी पाई मध्या सुभेच्छा जोडाउंछी. एटक जटी त, आजी रो ओरिसार, बरपुत्र, संक्रांती पुरुत, व्यासत अभी फकीर महन सेडापतीं करा पुन्य ती थी. ताकु आमर विनम्र प्रणान. अन्जय सबु व्यत्ती त, फकीर महन जडें सामाजिका सचेतना फिरा बिख्टी थीने. आजी रोई संक्ट जणकों कोविट पुजिक्रती गुरुष्टीरू, जिव ओन्लाइन कार्जयक्रमटी रखा जाई थी, कहाई ही महान पुरुष्टर, हकीर महन सेडापतीं का पुरुती रे समर्पितौ। फांडेशन द्वारा और बहुत कार्जयक्रमटी सर्पदा निर्भाहितो होई थाए। एया बिशसकरी जुबपीडी उध्यत्सरे करा जाई थाए। ताकरव जुँ मात्रुभाहसा प्रती आदर कमीगमी जाऊची। ताहकु कीपरी उन्ना जिवीत करा जिव सेदी गरे पकिर्मट फांडेशन सर्पदा कराया सरता। नानादी सामाजीका, आर्थीका, नाइतीका, परिबेस गता एबंग जेंडर इसुँज जनिता समस्यागुडीको बिशारे, फाहित्य जरियारे जुबपीलिंको साचे चना करीवा, एबंग ताहकरा आग्रोपो एसोबु दिगरे पढ़ाईबा, पकिर्मट फांडेशन ह अब भुबरे से दिगरे प्रयार्श गर्थ है, बत्तमान जो बेदीनासी हैची, ताहको कुटे सुंदर आख्या मिलीची, उडियारे से ताको संपाना को हाजाए, इन्तु दासबे नूर बढ़िया अननन्य महाल बेक्ती, ताहको नादे चंती नब संपाना, कहीं किना ता अरिवेश गता, उद्वेग, साहित्य एबं जुभपेडी, ए सबु एको कंसर्ण्स, लिट्रुच्या, एल यूथ, ए सबु कु नहींकी आजीर संपानाती, बत्तमान फकिर्मान फांडेशन बहु कामा हाथ्तकु नहीं छिए, एदी गरे आपण माने करा समथान, आपण म पूरी थरे आपण मानको धन्ले मार जणाउची, एबं आगोकु, ही पडिभाबरे, आमें आमरे एक आज्यक्रम बुलीकु आगोकु नहीं तारीबा, छिदिगरे आपण गरे सजेशन्स मध्य मुँ इन्वाइध करीची, एथरे दुई पद इंग्राजीरे कहीजी आमरे उडिया भाइ पाइम अधू को प्यां, नमस्कार. नमस्कार एक ट्रिपधी, एपिश्ट एक्सिट्स एवेरी ओव्ल्म लेखम टू को आज. Today is Fakir Mohan Sinapati's Memorial Day. Professors and students from several universities have joined us today. They are from Utskan University, Fakir Mohan University, Delhi University, Calcutta University, Jamia Melia, Vishwa Bharati Shantenegetan, North Odisha University and many other prestigious institutions. Besides, there are artists and people from different walks of life who are with us today. It is rather heartening to note this. At the outset, I, on behalf of Fakir Mohan Foundation, wish to express my humble gratitude to His Excellency, the Governor of Odisha, for his extremely inspiring inaugural address. If you just heard, Fakir Mohan Foundation draws its inspiration from the legacy of this iconic persona called Fakir Mohan Sinapati. Fakir Mohan was a hardcore social reformer and an academic activist. So today's online event is dedicated to him. The present-day calamity, the global calamity, calls for a new order of things, as you all know. And it is time that the youth come forward and be a part of it and be agents of change. The governments of different nations should now work in solidarity and build upon the concept of one world and take the youth along. The foundation has conducted many outreach programs to sensitize the youth in understanding socioeconomic problems, environmental problems, gender issues, and all through the medium of literature, because literature has some qualities which helps us to get across to people easily. Moreover, as many would know, literature has a symbiotic relationship with environment, society, and many other things. This has been acknowledged since the days of Plato. So, Fakir Mohan Foundation tries to add value in society by arousing in the youth the love for the time-tested paradigms that endure. They also impact and affirm the core principle of humanism. In fact, to give you some statistics, 65% of the population of the 1.3 billion people that we have here are below the age of 35. So, 65% of the population of the 1.3 billion are below age 35. To look at it differently, 50% below, are below the age 25. Now, this is something to reckon with. India, it's a huge magnitude of young people. And India is heading to be the youngest country in the world. It is the human capital that forms the foundation of society. And with young people in such large numbers, we have vast potential for nation-building. So, it is imperative that this critical mass of young people is geared towards thoughts that are positive. Literature, which is a part of our intangible heritage, trains the mind to do that. When good thoughts are in place, they would automatically lead to good action and in the right direction. And that is the need of the hour. Now, very interestingly, I would like to quote here, Bernard Shaw, who has said that youth is wasted on the young. Maybe he probably gave us a nudge to remind us the vast potential that is there and we can repose faith on this critical mass. But the point is that can we afford at this juncture to let go the youth, the potential of the youth, which is there and the young. So, Bernard Shaw, I repeat, has said, youth is wasted on the young. So, we should not let it go wasted. So, on this note, I would like to end my talk. But before that, I would remind the listeners that today's topic is eco-concerns, literature, and youth. So, the listeners, the students, and all those who are assembled here need to... bear in mind that we need to link literature, eco-concerns, and the youth. Now, how they do that is their creativity. We shall, in our future sessions, introduce various other programs, which is based on our objectivity or rather objective of, you know, sensitizing the youth to contribute to society in a positive manner. Now, before that, before I end my speech, I would like to particularly thank the three brilliant members of our steering committee. They are Dr. Hiranmai Mishra, Dr. Rabindra Kubar Das Visubharati, and Sangavitra Bhanja. Dr. Sangavitra Bhanja. I thank you all for your contribution to Fakimon Foundation. And, perhaps, without the help, this session would not have been, would not have happened. I thank you all once again. And, I seek your support and cooperation in the agenda that we need to take forward. Thank you once again. Namaskar, Fakimon Foundation Tarapuru Hirthi Bhai. Webinar ku samashtam ku su Agatjano ji. I welcome you all, whoever has joined us, our students from different universities, Manika, Ma'am, Rabdabu, and our esteemed speakers of this evening. We are very happy, elated, and excited that we have got two very renowned speakers with us for this purpose, to speak on the topic of today's webinar. Dr. Bulbuldhar James is online. I welcome you, ma'am. And, I welcome you, and we are happy that you can give us your consent, and you are giving us your precious time. Let me introduce our first speaker, Dr. Bulbuldhar James. Dr. Bulbuldhar James, after doing HOP-PG and Mphil from JNU, she has worked, she has done her PhD from University of London as a Commonwealth scholar. And then, she has done her postdoc as a Fulbright fellow in USA. And she has been abroad many times as a visiting fellow, as a visiting scholar. It's very, I feel very humble to introduce Dr. Bulbuldhar James, as she is a very renowned scholar, both academically and also otherwise. She has published extensively. She has worked in many capacities. At present, she is teaching political science in Jamia Millaya Islamiyah University, New Delhi. She has also acted as the director, Sarojini Naidu Center for Women's Center, JMI. She has also acted as coordinator MA political science program through open and distance learning in Jamia Millaya University. She has done, she has done a job as coordinator MA human rights program. She has been also doing consultancy. And Dr. Bulbuldhar James, I'm very happy that you are joined with us. She has written extensively. And her research interests are human rights, governance, gender, and other issues related. So, with these few words, I welcome you and I request you, Dr. Bulbuldhar James, to carry on your speech on our eco-conscience, literature, and the young students, or the young generation. And we have also with us to join later on our second speaker, Prof. Das Banur. Professor Das Banur is a very renowned speaker, sir. practice heut अगत करूची एई नवसंपान कु आमारो आमसरत अचनती प्रफशा जितेंद्र नार्यान दास आमें जहां कुछ नहरे समस्त जानांती दास बे नूर बली दास बे नूर कु इंट्रूस करीबा मोपक्षेरे गुटे ध्रुस्ट दा गायंगिनास सांकु समस्त जानांती के बले ओडिसारे नुहांती सारा भारत बर सरे साहित अकाडेमी दो बाल साहित पुरसकार पाई चनती साहित्यर सब्भू विभाग नाई जोटी दास बे नूर का स्वाख्या छाडी जाई नांती विसेशकरी पगड़ी पुरस एगं गांधी कहानी एदो इती बही बही बाई दास बे नूर कु अरिया जाती सबु दिन बाई मन रखिवा शिजने विसेश्ट गांधियान स्का भी पुर्टाइ इन लाफ्य पुर्या लेगा झांधिया योड़ी बाई लेख्या है विसेशने पलिण गांधियान स्वार, विसेश्प लड़ी गड़ी अरुलिण पुर्ड़ी, को मुदय लाउरे विसेश्फ नांती पूलिए लागिव बाई बाई सहेरी आणी सबु आ अमार अती प्रियो लेख्खा को अमार सहीत अच्छन दी आज इरे आमर दित्तिया बक्ता भबरे मुंतां स्वागत जरोंजी एबंग एहा सहीत मुं प्रफिसर बुलबुलधर जेम्स को रिक्वेस्ट करचे यहां रिक्वेस्ट ठत्री इस गयां नहीं। यहां जाएब का जेए इस व्रावनाश। स्क्राइब प्रफिस लेख्गा नहीं। झाल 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 झाल